दोस्तों, यहाँ पर बात करने वाले हैं जहाँ पर बड़ा मुकाबला होने वाला है BPL का पहला मुकाबला Chittagong vikings versus rangpur riders के बीच में, जो कि खेला जाएगा Sher Bangla national cricket stadium में, जो कि आमतौर पर एक हाई स्कोरिंग वेन्यू देखा गया है। इस मैच में आपको एक हाई स्कोर देखने को मिल सकता है 160 से लेकर 180 तक की रेंज में, और एक्सपेक्टेड 200 भी टच कर सकता है, ठीक है। तो 160 से 180 तक का आमतौर पर स्कोर देखा गया है और 200 भी यहाँ पर पहले टच हुआ है, ठीक है। तो आपको कोशिश करना है अपनी टीम जो आप रखो वो बैटिंग फ्रेंडली रखो। यहाँ पर आगे मैं आपको बताऊँगा दोनों टीमों ने क्या कुछ स्क्वाड इस मैच से रिलेटेड रिलीज करे हैं, कौन से बड़े प्लेयर्स इस मैच को खेलेंगे, कौन से प्लेयर्स इस मैच को नहीं खेलने वाले। प्लेइंग 11 लगभग आपको मैं कंफर्म दे दूंगा, उसमें से आप टीम बनाओगे तो आप हर लीग यहाँ पर विन कर जाओगे। पहला मैच है तो इसे, इसको हमें मिस नहीं करना है और इसमें ही यहाँ पर सबसे ज़्यादा चांस होता है आपकी ग्रैंड लीग विन करने का। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डिटेल में बात करेंगे, सब कुछ यहाँ पर आपको क्लियर कर दूंगा। तो कौन सा प्लेयर खेलेगा, कौन सा नहीं खेलेगा, पिच पर क्या कुछ कंडीशन बन सकती है, दोनों में से कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग है, वो सब हम वीडियो में आगे देखने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो आपके बहुत काम का बन सकता है। So hi guys, this is Shubham and you are watching Dream 11 Playing 11, one of the best tutorials for fantasy cricket. तो गाइस सबसे पहले तो आपको बता दूं पहला मुकाबला है तो आप ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इसमें मत करिएगा। ग्रैंड लीग आप ज़रूर खेलना, बट स्मॉल लीग में थोड़ा संभल के खेलना। यहाँ पर सबसे पहले दोनों टीमों का मैं आपको स्क्वाड दिखाऊंगा, कुछ न्यूज़ वगैरह है वो भी आपसे शेयर करनी है, और इसके अलावा आपको बताऊंगा क्या प्लेइंग 11 हो सकती है, उसके बाद हम dream11 की टीम बनाएंगे। यहाँ पर सब कुछ आपके लिए मैंने प्रिपेयर कर दिया है। तो आ जाते हैं rangpur riders की टीम पर। तो rangpur riders की टीम की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो लोकल प्लेयर है और फॉरेन प्लेयर है, आपको बता दूँ हर मैच में चार फॉरेन प्लेयर कम से कम इनको खिलाने होते हैं और मैक्सिमम का कोई कोटा नहीं होता है। मैक्सिमम के रूल्स इन्होंने हमेशा वायलेट करें हैं, आप कोई भी प्रीमियर लीग को देख लें तो कभी मिनिमम और मैक्सिमम का रूल हमेशा कंफर्म नहीं होता hundred percent, but ninety percent matches में ये होता है कि चार प्लेयर अगर खेलने हैं तो चार प्लेयर खेलेंगे। कभी आपको ऐसा भी देखने को मिलेगा कि तीन प्लेयर खेल गए या फिर पांच प्लेयर खेल गए, ऐसा पहले हुआ है तो इसलिए मैंने आपको बता दिया, ठीक है। वैसे चार प्लेयर आमतौर पर खेलते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हो फॉरेन प्लेयर्स जो इनकी टीम में है उसमें क्रिस गेल हैं, ए बी डिविलियर्स है, एलेक्स हेल्स है, रवि बोपारा है, रियाली रूसो है, बेनी हॉवेल, सीन विलियम्स और शेल्डन कॉटरेल हैं। अब बात करें इसमें से कौन सा प्लेयर खेल सकता है, ठीक है। तो इस मैच को क्रिस गेल खेलेंगे, ए बी डिविलियर्स इस मैच को नहीं खेलेंगे। मैं आपको बता दूं ए बी डिविलियर्स के बारे में जो न्यूज़ आ रही है वो आगे इस मैच को ज्वाइन करेंगे, यानी कि अभी टीम को ज्वाइन तो कर चुके हैं बट प्लेइंग 11 में नहीं आएंगे, ठीक है। डिविलियर्स यहाँ पर इस मैच को नहीं खेलने वाले, इनको टीम में आपको बिल्कुल पिक नहीं करना है। यहाँ से आप क्रिस गेल को टीम पे पिक कर सकते हो, एलेक्स हेल्स को आप पिक कर सकते हो। एलेक्स हेल्स यहाँ पर बहुत प्रैक्टिस कर चुके हैं और इस मैच में कुछ बड़ा कर सकते हैं। रवि बोपारा इस मैच को खेलेंगे, रूसो और सीन विलियम्स इनमें से कोई एक इस मैच को खेलेगा, ठीक है। बाकी बेनी हॉवेल मेरे हिसाब से इस मैच को नहीं खेलेंगे और शेल्डन कॉटरेल के भी चांसेस लगभग ना के बराबर हैं। यहाँ पर इनकी लोकल प्लेयर्स की बात करें तो स्क्वाड में आप देख सकते हो मशरफी बिन मुर्तज़ा है जो कि कैप्टनसी कर रहे हैं, नाजमुल इस्लाम है, मोहम्मद मिथुन है, शैफुल इस्लाम है, शोहाग गाजी, फरहाद रिजा है, मेहंदी मारूफ है, नाहिदुल इस्लाम, नादिफ चौधरी, अबुल हसन और फरदीन हुसैन। तो ये इनका स्क्वाड है। अब प्लेइंग 11 क्या हो सकती है और आपको किस ऑर्डर में बैटिंग करते हुए प्लेयर दिखेंगे, तो आपको एलेक्स हेल्स और क्रिस गेल यहाँ पर टीम के लिए ओपन करते हुए दिखेंगे। फर्स्ट डाउन यहाँ पर मेहंदी मारूफ या फिर मोहम्मद मिथुन आ सकते हैं, जनरली मोहम्मद मिथुन आते हैं। उसके बाद रवि बोपारा है, फिर सीन विलियम्स रूसो में से कोई खेलेगा, फिर फरहाद रजा है, मशरफ मुर्तज़ा है, नाजमुल इस्लाम, सुहाग गाजी और अबुल हसन है। आपको बता दूँ मेहंदी मारूफ जो है वो अच्छी खासी बैटिंग तो कर ही लेते हैं, इसके अलावा पार्ट टाइम बॉलर भी हैं।
यहाँ पर इनके बाद जो फास्ट बॉलर उसमें रवि बोपारा आते हैं। फास्ट बॉलर्स की बात करें तो फरहाद रिजा भी इनके पास एक अच्छे फास्ट बॉलर है। मोहम्मद मशरफ मुर्तज़ा जो कि इनके कैप्टन भी हैं और आपको पता है नेशनल टीम में कितना अच्छा परफॉर्मेंस इनका रहता है, ये भी फास्ट बॉलर इनके पास अवेलेबल है। बात करें ऑर्थोडॉक्स बॉलर की और स्पिनर्स की तो इनके पास सुहाग गाजी अवेलेबल है। और इसके अलावा बात करें तो मेहंदी मारूफ भी यहाँ पर स्पिन बॉलर है, ठीक है। वहीं बात करें फास्ट बॉलर्स की तो अबुल हसन भी यहाँ पर फास्ट बॉलिंग कर लेते हैं। तो इसको आप थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा, लगभग प्लेइंग इलेवन जो मैंने आपको बताई है लगभग यही कंफर्म खेलने वाली है और बहुत रिसर्च करने के बाद ये प्लेइंग इलेवन मैंने यहाँ पर बनाई है। अगर आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कन्फर्म प्लेयर लेना चाहते हो तो आप एलेक्स हेल्स को टीम में रख सकते हो, क्रिस गेल को रख सकते हो, मोहम्मद मिथुन को रख सकते हो, मेहंदी मारूफ रख सकते हो, रवि बोपारा रख सकते हो। इसके अलावा बात करें तो फरहाद रजा, मशरफ मुर्तज़ा, नाजमुल इस्लाम, सुहाग गाजी और अबुल हसन। आप देख रहे हो कम से कम मैंने आपको यहाँ पर पूरे दस प्लेयर बता दिए हैं कौन से जो खेलने वाले हैं। ग्यारहवां प्लेयर जो है वो सीन विलियम्स और रूसो में को एक खेलेगा, इसलिए मैंने आपको यहाँ पर कोई कंफर्म न्यूज़ नहीं दी है कि सीन विलियम्स और रूसो में से कौन खेलेगा, बिकॉज़ अभी तक इसका कोई आर्टिकल नहीं आया। जैसे आर्टिकल आएगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा। बाकी मेरे हिसाब से पूरे प्लेयर यहाँ पर खेलेंगे, आपका कोई प्लेयर शायद भी यहाँ पर मिस नहीं होगा। और बात करें यहाँ पर न्यूज़ की तो आपको देखने को मिला होगा यहाँ पर rangpur riders और कॉमोला सॉरी यहाँ पर चित्तगोंग vikings दोनों ही टीमों ने यहाँ पर अच्छी खासी प्रैक्टिस की हुई है। यहाँ पर एलेक्स हेल्स ने भी अच्छी खासी प्रैक्टिस की हुई है, टीम से जुड़ चुके हैं, तो ये इस टीम के लिए ओपन भी कर रहे हैं। और इसके बारे में मैंने आपको बता दिया। चित्तगोंग vikings की अगर हम बात करें तो इनका जो स्क्वाड है उसमें यहाँ पर मुशफ़िकर रहीम है, सुनजामुल इस्लाम है, मुसद्दिक हुसैन है जो एक अच्छे ऑलराउंडर है, अबू जायद राही है, खालिद अहमद है, नईम हसन है, मोहम्मद अशरफुल है। अशरफुल के बारे में आपको बता दूँ इनको पाँच साल का बैन लगा था और पाँच साल के बैन के बाद यहाँ पर BPL खेल रहे हैं। एक्सपेक्टेड है कि डायरेक्टली यहाँ पर प्लेइंग इलेवन में आ जाएंगे। और आपको बता दूँ एक बहुत डिस्ट्रक्टिव प्लेयर है और इन पर बहुत लोगों की नज़र है, ठीक है। तो ग्रैंड लीग में आप इनको ट्राई कर सकते हो। राबुल हक है, यासिर अली है, निहाद उज़ ज़मान है और शदमान इस्लाम है। तो ये इनके लोकल के प्लेयर हैं। अगर आप इनकी फॉरेन प्लेयर्स की बात करें तो ल्यूक रॉन्ची है, सिकंदर रजा है, मोहम्मद शहजाद है, रॉबर्ट फ्रेलिंग है, कैमरून डेलपोर्ट है, दासुन शनाका और नाजिबुल्ला ज़दरान। नाजिबुल्ला ज़दरान की अभी अभी न्यूज़ आई है, आपको दिखा दूँ, यहाँ पर इनका स्क्रीनशॉट भी डला हुआ है, इन्होंने टीम को ज्वाइन कर लिया है। आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने आपके लिए स्क्रीनशॉट भी ला कर दिया है। तो डायरेक्टली प्लेइंग इलेवन में ये खेलेंगे, तो आप इनको टीम में रख सकते हो। ल्यूक रॉन्ची इस मैच को नहीं खेलेंगे, इनको आपको टीम में पिक नहीं करना है। सिकंदर रजा इस मैच को खेल सकते हैं। मोहम्मद शहजाद कंफर्म इस मैच को खेलने वाले हैं। कैमरून डेलफोर्ड कंफर्म इस मैच को खेलने वाला है। तो दासुन शनाका भी यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। रॉबर्ट फ्रेलिंग भी शायद इस मैच को नहीं खेलेंगे, हालांकि इनको अलग से साइन किया है टीम ने, ठीक है। पहले टीम में नहीं थे बट अब साइनिंग में यहाँ पर रॉबर्ट फ्रेलिंग को टीम लाई है। तो यहाँ पर अब देख लेते हैं प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है। चित्तगोंग vikings की बात करें तो उनके लिए टीम के लिए ओपन करेंगे मोहम्मद शहजाद और डेलपोर्ट। आपको पता है शहजाद कितने अच्छे विकेट कीपर प्लस बैट्समैन है, बट विकेट कीपिंग यहाँ पर मुशफ़िकर रहीम करेंगे और कैप्टनसी भी यहाँ पर मुशफ़िकर रहीम कर रहे हैं, बट टीम के लिए ओपन मोहम्मद शहजाद करेंगे। तो शहजाद को आप चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन टीम में रख सकते हो। आपको पता है BPL में भी बहुत अच्छा इनका परफॉर्मेंस रह सकता है, बिकॉज टी ट्वेंटी क्रिकेट में एपीएल अगर आपने देखी होगी अफगानिस्तान प्रीमियर लीग, तो हर हर लगभग हर मैच में फोर्टी टू फिफ्टी रन यहाँ पर ये लगाते थे। टीम के लिए ओपन भी करते हैं, तो इंपॉर्टेंट आपके लिए ये दोनों प्लेयर रहने वाले हैं। फिर उसके बाद मोहम्मद अशरफुल, जिनके बारे में मैंने आपको बताया पाँच साल का इन पर बैन लगा था, उसके बाद ही टीम में जगह बनाने आए हैं तो मेरे हिसाब से तो डायरेक्टली खेलेंगे। नाइन्टी परसेंट चांसेस मैच को ये खेलने वाले तो इनको मैं टीम में पिक करूँगा। आप अगर पिक नहीं करना चाहते तो आप डेलपोर्ट या मोहम्मद शहजाद में से किसी को पिक कर लेना। वैसे मैं इनको तो पिक करूँगा ही करूँगा, मैं यहाँ पर आरिफुल के साथ भी थोड़ा बहुत रिस्क लूँगा, नाइन्टी परसेंट चांसेस मैच को खेलेंगे। मुशफ़िकर रहीम है कैप्टन और विकेट कीपर। फिर मुसद्दिक हुसैन के पास एक बहुत अच्छे ऑलराउंडर है, right arm off break bowler भी है। सिकंदर रजा की बात करें तो right arm off break bowler है, बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं। नजीबुल्लाह ज़ादरान की अगर हम बात करें तो ये भी right arm off break bowler है, प्लस बैटिंग अच्छी करते हैं। नईम हसन की बात करें तो ये भी right arm off break bowler है। तो इनके पास कम से कम चार स्पिनर भरे पड़े हैं। आप देखो स्पिनर की इनके पास कमी नहीं है। सुनजामुल इस्लाम भी इनके पास एक अच्छे स्पिनर है। वहीं बात करें खालिद अहमद की तो एक बात राइट आर्म मीडियम बॉलर है और अबू जायद की बात करें तो right arm fast medium bowler है। तो अबू जायद, खालिद अहमद की भी यहाँ पर इंपॉर्टेंस ज़्यादा है बिकॉज ये कम इनके पास फास्ट बॉलर, सिर्फ दो ही इनके पास फास्ट बॉलर हैं। हालांकि टीम चाहे तो एक आध फास्ट बॉलर को और टीम में ला सकती है, तो उस कंडीशन में यहाँ पर हो सकता है किसी एक प्लेयर जैसे कि नईम हसन वगैरह को यहाँ पर ड्रॉप कर दें, ठीक है। तो आपको यहाँ से जो कंफर्म प्लेयर है वो कौन से लेने हैं, उसमें मोहम्मद शहजाद आते हैं, कैमरून डेलपोर्ट आते हैं। इसके अलावा मुझे लग रहा है नाइन्टी परसेंट चांस है अशरफुल के, तो इनको भी आप टीम में रख ही सकते हो। मुशफ़िकर रहीम को टीम में रख सकते हो, मुसद्दिक हुसैन, सिकंदर रजा को रख सकते हो, नजीबुल्लाह ज़ादरान, खालिद अहमद, अबू जायद और सुनजामुल इस्लाम। तो इतने प्लेयर्स को आप टीम में रख सकते हो। लगभग मैंने आपको दस प्लेयर यहाँ से भी बता दिए। यहाँ पर जो ग्यारहवां प्लेयर जो कंफर्म नहीं है वो मुझे लग रहा है नईम हसन, ठीक है। तो नईम हसन के साथ आप रिस्क मत लेना, बाकी मेरे हिसाब से आपके लिए सारे प्लेयर अच्छे रहेंगे। बात कर ली प्लेइंग इलेवन की, जो मेरे हिसाब से मुझे लगती है हो सकती है, बहुत मेहनत लगती है गाइस ये प्लेइंग इलेवन निकालने में, बिकॉज एक एक प्लेयर के बारे में आपको सर्च करना पड़ता है, फिर आपको सेट करना पड़ता है, प्रीवियस रिकॉर्ड देखने पड़ते हैं, इसके अलावा रिसेंट न्यूज़ भी आपको देखनी पड़ती है, तो बहुत मेहनत लगती है। तो प्लीज़ यार एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो पसंद आता है तो आप यहाँ पर इसको शेयर भी अपने फ्रेंड्स के साथ कर सकते हो। तो ये तो बात हो गई प्लेइंग इलेवन की। अब बात करते हैं dream11 की टीम की, उसके बाद Cricduel की टीम भी की टीम की भी यहाँ पर हम बात करने वाले हैं। तो वही सबसे पहले तो मैं, मैं आपको अपनी टीम दिखा देता हूँ। तो ये मेरी यहाँ पर टीम है। यहाँ पर मैंने कैप्टन रखा है एलेक्स हेल्स को, वाइस कैप्टन मोहम्मद शहजाद को रखा है। बाकी आप मेरी टीम देख सकते हो। जैसे कि मैंने आपसे बोला यहाँ पर एक हाई वेन्यू मैच आपको देखने को मिलेगा, यानी कि हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर मैंने ज़्यादा बैट्समैन अपनी टीम में रखे हुए हैं। आप चाहो तो चार की जगह पाँच बैट्समैन भी ले सकते हो, बिकॉज BPL के जो मैचेस होते हैं आमतौर पर देखा गया है कि वन सिक्सटी, वन फिफ्टी के आसपास का कम से कम स्कोर यहाँ पर बनता है, उससे कम का यहाँ पर स्कोर बनता नहीं है, ठीक है। BPL आपको पता है ढाका में, बांग्लादेश में होगा। बांग्लादेश की बात करें तो यहाँ पर सारी पिचेज जो है वो अच्छी खासी बैटिंग फ्रेंडली पिचेज है और टी ट्वेंटी क्रिकेट में आमतौर पर वन फिफ्टी प्लस स्कोर देखने को मिलता है, दो सौ तक भी स्कोर देखने को आपको मिल सकता है BPL में, ठीक है। तो कोशिश करना चार से पाँच बैट्समैन अपनी टीम में रखें, जो अच्छे बैट्समैन हैं, जो टॉप ऑर्डर बैटिंग करते हैं, उनको आपको बिल्कुल छोड़ना नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर टीम की क्या कुछ ऑप्शन अवेलेबल है। विकेट कीपिंग सेक्शन में मुशफ़िकर रहीम की ऑप्शन है, जो कि कैप्टनसी भी करेंगे, विकेट कीपिंग भी टीम के लिए करेंगे, तो आप इनको टीम में रख सकते हो। मोहम्मद शहजाद यहाँ पर विकेट कीपिंग नहीं करेंगे बिकॉज यहाँ पर विकेट कीपिंग कर रहे हैं रहीम, तो यहाँ पर ये ओपन टीम के लिए जरूर करेंगे। बाकी मोहम्मद मिथुन को भी आप टीम में रख सकते हो, ये विकेट कीपिंग भी करेंगे और फर्स्ट राउंड बैटिंग करने भी आएंगे, ठीक है। तीनों ही बहुत अच्छे प्लेयर है, बट मैं मोहम्मद शहजाद के साथ जा रहा हूँ। बैटिंग में बात करें तो डिविलियर्स इस मैच को नहीं खेलेंगे, इनको टीम में मत पिक करिएगा। ल्यूक रॉन्ची भी इस मैच को नहीं खेलने वाले, इनको भी आपको टीम में पिक नहीं करना है। यहाँ पर डेलपोर्ट और क्रिस गेल टीम को लिए खेलेंगे और एलेक्स हेल्स भी खेलेंगे। तीनों बैट्समैन को मैंने यहाँ पर टीम में ले रखा है। इसके अलावा मैंने यहाँ पर नजीबुल्लाह ज़दरान को ले, ले रखा है। हालांकि मैं रूसो को लेना चाहता था, बट थोड़ा बहुत डाउट है मुझे इन पर, इसलिए मैंने यहाँ पर नजीबुल्लाह ज़दरान को ले लिया है, जो कंफर्म इस मैच को खेलने वाले हैं। इसके अलावा बात करें तो फिर आपके पास ऑप्शन में यहाँ पर मेहंदी मारूफ है, जिनको बहुत कम लोगों ने ले रखा है। एक बहुत अच्छे ऑलराउंडर मैं आपको बता दूँ, ऑफ ऑफ़ ब्रेक बॉलर भी हैं तो आप इनको टीम में रख सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में तो यहाँ पर मैंने रवि बोपारा को लिया है सिकंदर रजा को लिया है और अशरफुल को लिया है। अशरफुल के बारे में आपको बता चुका हूँ, पाँच साल का इन पर बैन लगा था और अब यहाँ पर आए हैं। एक एक्सपीरियंस प्लेयर है बांग्लादेश की और इन पर बहुत लोगों की नज़र है। आप देख सकते हो कितने लोगों ने इनको ले रखा है। बहुत से लोग इनको जानते नहीं, जिसकी वजह से आप देख रहे हो अठारह परसेंट लोगों ने सिर्फ इनको ले रखा है। रजा को बहुत लोग जानते हैं तो सेवेंटी थ्री परसेंट लोगों ने ले रखा है। बोपारा को बहुत लोग जानते हैं तो पचहत्तर परसेंट लोगों ने ले रखा है। तो आपसे गलती कहाँ होती है, ग्रैंड लीग आप कहाँ विन नहीं कर पाते, तो आप वहाँ विन नहीं कर पाते जहाँ आपको प्लेयर के बारे में पता नहीं होता, ठीक है। तो मैं आपको बता दी ये बहुत अच्छे प्लेयर, डिस्ट्रक्टिव प्लेयर है और इस मैच में कुछ बड़ा कर सकते हैं, इसलिए मैं इनको टीम में भी पिक कर रहा हूँ। और ग्रैंड लीग के लिए स्पेशल ऑप्शन है, आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। अगर आप बिल्कुल सेफ जाना चाहते हो तो आप मुसद्दिक के साथ जा सकते हो। मुसद्दिक आपके लिए सेफ ऑप्शन है, पूरे तीन से चार ओवर तक बॉलिंग भी करेंगे और बैटिंग भी अच्छी खासी करेंगे, बट ये आम टीम के लिए होगा। हेड टू हेड के लिए आप चाहो तो यहाँ पर मुसद्दिक के साथ जा सकते हो, लगभग कंफर्म खेलने वाले। वहीं बात करें अशरफुल की, तो अशरफुल की अगर हम बात करें तो हार्ड हिटिंग बैट्समैन है, पाँच साल के बाद यहाँ पर BPL में वापसी कर रहे हैं और मेरे हिसाब से पहले मैच में इनको खेलने को मिलेगा और इन पर बहुत लोगों की नज़र है। और अगर आप ग्रैंड लीग खेलते हो तो आपको बता ही चुका हूँ, स्पेशल ऑप्शन है आपके लिए। और हेड टू हेड में चाहो तो आप मुसद्दिक या फिर अशरफुल, इनमें से किसी एक को चूज़ कर सकते हो। इनकी खेलने की चांस हंड्रेड परसेंट है, इनकी खेलने की चांस नाइन्टी परसेंट है। तो मैंने दोनों चीज़ें आपको बता दी, आपको कितना रिस्क लेना है। दस परसेंट यहाँ पर रिस्क है अशरफुल के साथ, वहीं बात करें मुसद्दिक के साथ तो उनके साथ कोई भी रिस्क नहीं है, इस मैच को खेलेंगे। दासुन शनाका इस मैच को नहीं खेलने वाले, रजा को चाहो तो आप टीम में पिक कर सकते हो। ग्रैंड लीग में जरूर आपके लिए अच्छे पिक होंगे बिकॉज इनको बहुत ही कम लोगों ने ले रखा है, चार परसेंट लोगों ने, और लगभग कंफर्म इस मैच को खेलने वाले। सेम नाजमुल इस्लाम भी इस मैच को कंफर्म खेलने वाले, बट इनको सिर्फ दो से तीन परसेंट लोगों ने ले रखा है, ठीक है। तो ग्रैंड लीग में आपको कुछ अलग ट्राई करना है guys, because head to head में तो सब लोग रवि बोपारा, सिकंदर रजा को लेंगे, बट ग्रैंड लीग में आप अगर नाजमुल इस्लाम, फरीद रजा, इसके अलावा मुसद्दिक को लेते हो तो आप थोड़ी सी अलग टीम बना पाओगे। ग्रैंड लीग में विन करने के चांस आपके ज़्यादा होंगे। बॉलिंग में बात करें तो मशरफ मोर्चा को मैंने लिया है, जो बैटिंग में थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट कर सकते हैं और अपने पूरे चार ओवर डालेंगे। टीम के कैप्टन भी हैं तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट भी आपके लिए रहने वाले हैं। फिर मैंने यहाँ पर इस सुजान इस्लाम को ले रखा है, जो कॉमिला यहाँ पर चित्तगोंग vikings के यहाँ पर प्लेयर है। यहाँ पर मैंने rangpur riders के ज़्यादा प्लेयर लिए बिकॉज rangpur riders थोड़ी सी इंपॉर्टेंट टीम है। अबुल हसन को मैंने यहाँ पर शामिल किया अपनी टीम में। अगर आप अबू, अबुल हसन को टीम में नहीं रखना चाहते हो तो यहाँ पर आपको पास ऑप्शन में अबू जायद हैं, बट वो जो है वो चित्तगोंग vikings के प्लेयर है। vikings की बॉलिंग बैटिंग उतनी अच्छी नहीं है, टीम कोऑर्डिनेशन उतना अच्छा उनका नहीं है। जो अगर पुराने रिकॉर्ड्स अगर आप देखो, rangpur riders थोड़ी सी बेटर टीम है, ठीक है। हालांकि आप चाहो तो अबू जायद को ले सकते हो, इनका परफॉर्मेंस टीम के लिए अच्छा रहा है। और यहाँ पर बात करें तो ओशन थॉमस के बारे में मैं आपको बताना भूल गया, ये इस मैच को नहीं खेलेंगे। ओशन थॉमस नहीं खेलेंगे, ल्यूक रॉन्ची नहीं खेलेंगे, ए बी डिविलियर्स नहीं खेलेंगे, तो इन सारे प्लेयर्स को आपको टीम में नहीं रखना है। क्वार्टर के भी लगभग कम ही चांस है, तो इनको भी टीम में आप ना रखो तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। खालिद अहमद यहाँ पर आपके लिए एक अच्छे पिक है। नईम के यहाँ पर चांसेस कोई कंफर्म नहीं है, सुहाग गाजी लगभग कंफर्म खेलने वाले, तो इन प्लेयर्स को भी आप चाहो तो टीम में पिक कर सकते हो। अब कंटिन्यू करते हैं, देखते हैं आपके लिए बेस्ट कैप्टन कौन होंगे। तो बेस्ट कैप्टन की चॉइस मेरे हिसाब से आपके लिए बैटिंग सेक्शन से होगी। बैटिंग सेक्शन में मोहम्मद शहजाद आपके पास ऑप्शन है, कैमरून डेलपोर्ट ऑप्शन है, क्रिस गेल ऑप्शन है, एलेक्स हेल्स ऑप्शन है। ग्रैंड लीग खेला तो क्रिस गेल के साथ जा सकते हो, बट क्रिस गेल का कोई भरोसा नहीं होता है। एलेक्स हेल्स की बात करें तो एक बहुत अच्छे बल्लेबाज है, थोड़ा डिसिप्लिन से खेलते हैं, इसलिए मैंने इनको यहाँ पर टीम में एज अ कैप्टन चूज़ कर रहा हूँ। वाइस कैप्टन की बात करें तो मैंने मोहम्मद शहजाद को रखा हुआ है। और ऑप्शन की बात करें तो फिर यहाँ पर आप बोपारा के साथ जा सकते हो, ये एक अच्छा ऑलराउंडर है, और सिकंदर रजा के साथ भी जा सकते हो, ये भी एक अच्छा ऑलराउंडर है जो अपने तीन से चार ओवर पूरे कराएंगे और उसके बाद बैटिंग में भी कॉन्ट्रीब्यूट करेंगे। तो ग्रैंड लीग में भी आप चाहो तो उनको ट्राई कर सकते हो, बट मैं लगभग कंफर्म प्लेयर के साथ जा रहा हूँ जिनकी लगभग चांस है हंड्रेड परसेंट खेलने के, प्लस जो टीम के लिए ओपन कर रहे हैं उनको मैंने यहाँ पर टीम में पिक करा हुआ है और कैप्टन वाइस कैप्टन उन्हीं को मैंने यहाँ पर बनाया हुआ है। तो सेव करता हूँ टीम, एक बार आपको इसका प्रीव्यू दिखाता हूँ जो मेरी यहाँ पर फाइनल टीम है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन जो मेरे हैं वो एलेक्स हेल्स हैं और मोहम्मद शहजाद हैं। अदर ऑप्शन की बात करूँ तो ओपनर्स ही को, को ही ट्राई करो तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, जिसमें कैमरून डेलपोर्ट, क्रिस गेल आएंगे। जैसे कि मैंने आपको बोला हाईवे न्यू पिच है, यानी कि आपको एक्सपेक्टेड स्कोर है कि वन सिक्सटी से वन एट्टी तक का आराम से देखने को मिल सकता है और टू हंड्रेड भी यहाँ पर टच हुआ हुआ पहले हुआ है, ठीक है। तो फिर से यहाँ पर इतना टच हो सकता है। तो गाइज़ ये सब बात कर ली हमने टीम की। तो सबसे इंपॉर्टेंट होती है न्यूज़, और आपको बता दूँ मैच से पंद्रह या बीस मिनट पहले मैं फिर से एक अपडेट दूंगा आपको, यानी कि इन प्लस में से भी जिनकी ज़्यादा चांस होंगे खेलने के वो आपको बता दूंगा। अगर थोड़ा बहुत भी मुझे लगता है कोई प्लेयर नहीं खेलने वाला तो उसके बारे में अपडेट दे दूंगा। तो उसके लिए टेलीग्राम का जो हमारे चैनल को ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम के एप्लीकेशन को डाउनलोड करना और डिस्क्रिप्शन में जो हमने लिंक दी उसके थ्रू आप हमारा टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लोगे। और पाँच दस मिनट में भी अगर न्यूज़ आती है ना, लास्ट की अगर डेडलाइन होने के पाँच दस मिनट पहले भी न्यूज़ आती है तो मैं आपको अपडेट दे दूंगा। तो प्लीज़ यार यहाँ पर आप चैनल से सब्सक्राइब रहिए, यानी कि सब्सक्राइब करके रखिए चैनल को, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखिए और टेलीग्राम पर जरूर हमें ज्वाइन कर लीजिए, बिकॉज इस मैच से रिलेटेड जो भी न्यूज़ आएगी वो आपको वहाँ पर अपडेट हो जाएगी। और कोशिश करूँगा वीडियो के नीचे जो कमेंट सेक्शन होता है उसमें भी अपडेट देने की, तो आप एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। तो गाइस ये तो बात हो गई dream11 की टीम की। अब बात करते हैं Cricduel की टीम की। Cricduel पे इस मैच में विन करना बहुत आसान है, मैं आपको बता दूँ, बिकॉज चॉइसेस ज़्यादा यहाँ पर नहीं है और टीम आपकी लगभग हेड टू हेड की जो बनेगी वो बहुत अच्छी बनेगी अगर आप वहाँ पर गलती नहीं करते हैं। तो मैं आपको बता दूँ कैसे आप वहाँ पर टीम बना सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर हमने Cricduel की एप्लीकेशन को खोल लिया है। तो ये भी एक फैंटेसी वेबसाइट है, यहाँ पर भी आप, आप फैंटेसी क्रिकेट खेल सकते हो। तो यहाँ पर क्रिएट करते हैं न्यू टीम को। आपको बता दूं इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ से आप इसकी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना। बहुत ही आसान साइट है, यहाँ पर आपको सिर्फ आठ प्लेयर चूज़ करने होते हैं और उन्हीं आठ प्लेयर के बेस पे आप पता चल जाता है कि आप इस मैच को विन करोगे कि नहीं करोगे। और मैं आपको अभी बता दूंगा आप कैसे टीम को चूज़ कर सकते हो, यहाँ पर कैसे अपने प्लेयर्स को चूज़ कर सकते हो। आठ प्लेयर चूज़ करने बहुत वाइजली चूज़ करने गाइस। यहाँ पर आपने अगर एक भी गलती करी तो आप यहाँ पर हार जाओगे, ठीक है। इसलिए मैं आपको यहाँ पर गाइड करता हूँ और जो मैचेस में मुझे लगता है कि यहाँ पर आप अच्छा खेल सकते हो उन्हीं मैचेस की यहाँ पर आपको टीम प्रोवाइड करता हूँ। बात करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन में तो मुशफिकर रहीम आपके पास ऑप्शन है, मोहम्मद मिथुन ऑप्शन है और यहाँ पर आप देख सकते हो शहजाद भी ऑप्शन है। बट मैं यहाँ पर शहजाद के साथ जाऊँगा जो एक अच्छे हार्ड हिटिंग बैट्समैन है। हालांकि विकेट कीपिंग ऑप्शन की बात करूँ तो यहाँ पर मोहम्मद मिथुन की बात करें या फिर बात करें मुशफिकर रहीम की, दोनों ही बहुत अच्छे प्लेयर हैं, उनके साथ भी आप चाहो जा सकते हो। बात करते हैं यहाँ पर बैट्समैन वन में, ये पूछ रहा है आप में से आप इनमें से किस प्लेयर को लोगे, तो डिविलियर्स तो इस मैच को नहीं खेल रहे तो आपके पास शॉर्ट शॉर्ट ऑप्शन बचते हैं क्रिस गेल की। अब जो लोग यहाँ पर ए बी को टीम में रख लेंगे वो यहाँ पर डायरेक्टली मैच को हार जाएंगे, ठीक है। इसलिए मैं आपको बोल रहा था कि ये टीम आपको कैसे बनानी है, बहुत सोच समझ के बनानी है और इस मैच की विनिंग की चांसेस आपके लिए ज़्यादा है बिकॉज बहुत से लोगों को ये न्यूज़ नहीं पता, ठीक है। तो क्रिस गेल को टीम में आप यहाँ से रख लीजिएगा, ये मैंने यहाँ पर क्रिस गेल को चूज कर लिया। अब बात करते हैं यहाँ पर बैट्समैन टू में, तो बहुत से लोग यहाँ पर ल्यूक रॉन्ची को ले लेंगे, बट आपको बताओ ल्यूक रॉन्ची के खेलने के चांसेस लगभग ना के बराबर है, नहीं खेलेंगे इस मैच को। एलेक्स हेल्स को आप टीम में रख सकते हो, डेलपोर्ट, ये दो ही ऑप्शन आपके पास खुले पड़े हैं, इसमें भी मैं एलेक्स हेल्स के साथ जा रहा हूँ। अब बात करते हैं बैट्समैन थ्री में, तो नजीबुल्लाह ज़ादरान की ऑप्शन है जो यहाँ पर आ चुके हैं, यहाँ पर ज्वाइन भी हो सकते हो चुके हैं टीम से, मैंने आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी दिखाया था। रूसो की बात करें तो इनके चांसेस भी थोड़े बहुत खेलने के हैं, मेहंदी हसन मेहंदी मारूफ यहाँ पर लगभग कंफर्म खेलेंगे और शबनाम इस्लाम इस्लाम भी इस मैच को खेलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बात करें अच्छे प्लेयर्स की, तो अच्छे प्लेयर्स में मेरे हिसाब से जो आते हैं वो मेहंदी मारूफ है। ये क्यों अच्छे प्लेयर बोल रहा हूँ उनको, बिकॉज ये बैटिंग भी करेंगे प्लस इनके पास बॉलिंग ऑप्शन भी है। नजीबुल्लाह ज़ादरान की बात करें तो ये भी अच्छे प्लेयर्स की कैटेगरी में आते हैं बिकॉज इनकी बैटिंग भी आएगी प्लस एक दो ओवर बॉलिंग भी कर सकते हैं। वहीं बात करें शबनम इस्माल इस्लाम की, तो ये बैटिंग तो करेंगे बट बॉलिंग का कोई भरोसा नहीं है। और रूसों की बात करें तो इनकी खेलने का ही कोई भरोसा नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर दो ही आपके पास ऑप्शन बचते हैं, एक तो नजीबुल्लाह ज़ादरान की और मेहंदी मारूफ की। मैं यहाँ पर जाऊँगा नजीबुल्लाह ज़ादरान के साथ, हालांकि आप मेहंदी मारूफ के साथ भी जा सकते हो। मेहंदी मारूफ थोड़ा सा बैटिंग में ऊपर आएंगे, तो आप इनमें से चॉइस अपनी बना लो। नजीबुल्लाह ज़ादरान को मैं यहाँ पर टीम में पिक कर रहा हूँ। बात करते हैं ऑलराउंडर वन में, तो मुसद्दिक हुसैन की ऑप्शन है, बोपारा की ऑप्शन है, सिकंदर रजा, तीनों ही बेहतरीन ऑप्शन है। मैं यहाँ पर फिलहाल रजा के साथ जा रहा हूँ। रजा मुझे लगते हैं जो अच्छे खासे बैट्समैन है और उनको टीम में पिक कर रहा हूँ। अगर आप हंड्रेड परसेंट कन्फर्म जाना चाहते हो तो आप मुसद्दिक हुसैन को टीम में रख सकते हो। बात करते हैं यहाँ पर ऑलराउंडर टू की, तो बैनी होवल की चांसेस लगभग ना के बराबर, इनको मत लेना। दासुन शनाका इस मैच को नहीं खेलेंगे, फरहाद रेजा इस मैच को खेलेंगे और मोहम्मद अशरफुल भी इस मैच को खेलेंगे। अशरफुल के बारे में मैंने आपको बताया, वही वेटरन प्लेयर है, पाँच साल का पे बैन लगा था, इन्हीं को मैं टीम में पिक करूंगा बिकॉज मुझे लगता है इस मैच में कुछ बड़ा कर सकते हैं। बॉलर वन की बात करें तो मशरफ़ी मुर्तज़ा की ऑप्शन है, ओशन थॉमस इस मैच को नहीं खेलेंगे, सुनजाम इस्लाम इस मैच को खेलेंगे। इसके अलावा बात करें तो रॉबी फ्रेलिंग, इसके भी चांसेस थोड़े से कम है, तो यहाँ पर मशरफ़ी मुर्तज़ा आपके पास बड़े बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर बॉलर टू की। बॉलर टू में यहाँ पर शैफुल इस्लाम की ऑप्शन है, बात करें तो नाज़मुल इस्लाम की ऑप्शन है, नईम हसन की ऑप्शन है और खालिद अहमद की ऑप्शन है। तो इसमें बात करें तो आपके जो बेस्ट ऑप्शन होंगे, एक तो होंगे नाज़मुल इस्लाम जो नेशनल टीम के लिए भी अक्सर खेलते हैं और दूसरे खालिद अहमद। मैं दो ही यहाँ पर आपको टीम प्लेयर्स प्रेफर करूँगा। इसके अलावा चाहो तो शैफुल इस्लाम को भी ले सकते हो, बट मेरे हिसाब से नाज़मुल साहब आपके सबसे बेस्ट ऑप्शन होंगे। और ये हमारे यहाँ पर टीम देख रहे हो आप, परफेक्ट बन चुकी है। यहाँ पर आप गलती कहाँ कर सकते हो, आप गलती कर सकते हो क्रिस गेल की जगह पे एबी को लेकर, ठीक है। और बहुत सी टीमें यहाँ पर गलती करेंगी इस मैच में और उसी की वजह से आप यहाँ पर मैच विन करोगे, बिकॉज सारे प्लेयर जो मैंने आपको बाकी के साथ दिलाए वो लगभग सबके सेम रहेंगे और यहाँ पर जो क्रिस गेल की जगह एबी को लेगा वो इस मैच को हार जाएगा, ठीक है। तो बस इतना आपको करना है कि आपका जो प्लेयर है आपको पक्की न्यूज़ के साथ यहाँ पर उतरना है। ल्यूक रॉन्ची वगैरह है, एबी वगैरह नहीं खेल रहा इस मैच को, तो उनको टीम में पिक ही नहीं करना, उनके चांसेस ही नहीं खेलने के, ठीक है। बिकॉज ये स्टेटमेंट भी आई और उनकी टीम की तरफ से अनाउंस हुआ है कि वो लेटर ऑन इसको ज्वाइन करेंगे, है ना, टीम को ज्वाइन करेंगे। अब बात करते हैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी, तो एलेक्स हेल्स मेरे कैप्टन होंगे और वाइस कैप्टन आप चाहो तो क्रिस गेल को भी रख सकते हो। इसके अलावा मशरफ़ी मुर्तज़ा भी अच्छे ऑप्शन है, बट मैं यहाँ पर मोहम्मद शहजाद के साथ जाऊँगा। तो ये मेरी यहाँ पर फाइनल टीम बन गई है, डन करता हूँ और ये सेव हो गई मेरी टीम। अब मैं इस टीम पर क्लिक करूँगा तो डिफरेंट डिफरेंट लीग्स मुझे दिख जाएंगे। यहाँ पर हेड टू हेड की लीग है, ग्रैंड लीग की टीम दिख रही है और इसके अलावा स्मॉल लीग दिख रही है। जो मैंने आपको टीम दी है वो हेड टू हेड के लिए, अगर आप ग्रैंड लीग खेलना चाहते हो तो क्रिस गेल वगैरह को आप कैप्टन बना देना, तो आपके लिए ग्रैंड लीग की टीम बन जाएगी। इसके अलावा अगर आप थोड़ा और रिस्क ले सकते हो तो कैमरून डेलपोर्ट वगैरह को भी टीम में जगह दे सकते हो, तो उन प्लेयर्स के साथ भी आप एज अ कैप्टन वाइस कैप्टन जा सकते हो। हार्ड हिटिंग बैट्समैन है और आपको पता है बैटिंग पिच है, तो उस हिसाब से आपको ग्रैंड लीग खेलनी। ग्रैंड लीग में आपको बोल दूँ बैट्समैन को ही आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है, बॉलर्स के पास ज़्यादा स्कोप नहीं है, बैट्समैन के पास ही यहाँ पर स्कोप है, तो ग्रैंड लीग के लिए आपके लिए वही अच्छे ऑप्शन रहेंगे। बाकी हेड टू हेड के लिए मैंने आपको बता ही दिया। तो गाइस यहाँ पर आप वीडियो करते हैं खत्म। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है Cricduel की, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो और खेल के यहाँ पर विन कर सकते हो। हेड टू हेड की मैंने आपको टीम दी है, बाकी ग्रैंड लीग में आप थोड़ा बहुत चेंज कर लेना। तो गाइस फिलहाल कितना है, अगर आपने वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को जरूर ध्यान सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो आगे शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। Okay guys, bye.